क्या आपकी almirah में बिल्कुल भी जगह नहीं है? सारे कपड़े इधर उधर फैले हुए हैं और घर का सामान भी ना सारा अस्त व्यस्त हुआ हुआ है। तो मैं आपको बताती हूँ कुछ इस तरह की टेक्निक और मैं आपके साथ शेयर करूँगी आज कुछ इस तरह के DIY कि आप almirah में बहुत सारा सामान रख सकेंगे, साथ ही अपने कपड़ों को भी आप ऑर्गेनाइज कर सकेंगे। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की video. तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ज्यादा अच्छे होंगे। तो आज आप इस video को पूरा वॉच करिएगा और इसके बेनिफिट जरूर उठाइएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैंने ली है ये plastic की बॉटल। मैं यहाँ पर आपको उन्हीं चीजों का यूजेस बताऊँगी जो हमारे घर में ना बिल्कुल कबाड़ है, बेकार पड़ा है, लेकिन ये जो आपको बेकार और कबाड़ लग रहा है ये बहुत काम की चीज है। तो देखिए, इस तरह से मैंने ये plastic की बॉटल ले ली है और मैंने इसे मार्कर से निशान करा है और निशान करने के बाद मैंने इसको इस तरह से कट कर लिया है। कट करने के बाद आपको ऊपर से भी ना इसको अच्छे से गोलाई देनी है। अगर थोड़ा सा भी ऊंचा नीचे हो जाएगा ना तो प्रॉपर शेप नहीं आएगी और देखने में बिल्कुल भी वो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद आपको ग्लू ले लेना है। आप कोई सा भी ग्लू ले सकते हैं। फेवी, मैंने यहाँ पर लिया है फेविकोल और फेविकोल की हेल्प से मैंने इसको यहाँ पर सेट करा है। मैं अपनी फिंगर की हेल्प से ही ना इस फेविकोल को यहाँ पर फैला रही हूँ। उसके बाद मैंने ली है ये टेप, ये डेकोरेटिव टेप है। आ, तो मैंने इसको सिर्फ डेकोरेशन के लिए यहाँ पर यूज करा और देखिए लगने के बाद ये बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। उसके बाद मैंने ऊपर की जो इसकी गोलाई है ना वहां पर भी मैंने इस टेप को लगाया है। फिंगर की हेल्प से फेविकोल बहुत अच्छे से फैल रहा था तो मैंने यहाँ पर सिर्फ फिंगर का ही यूज करा है। उसके बाद देखिए ये बनकर जो है ना हमारा organizer ये रेडी हो चुका है। अभी मैं आपको आगे video में बताऊंगी कि मैं इसका क्या यूज करने वाली हूँ। अब मैंने ली है ये शीट, ये गमिंग शीट होती है और ये आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप से ना बहुत इजीली मिल जाएंगी। उसके बाद जो plastic बॉटल है ना मैंने ऊपर से कट कर ली है और कट करने के बाद जो इसका ऊपर का हिस्सा है ना उसको मैंने नाप लिया है और उसका नाप लेने के बाद मैंने ना उसका निशान इस शीट पर लगा लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो साइज हमने यहाँ पर निशान लगाया था ना उस साइज को हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद जो बॉटल का ऊपर का हिस्सा है ना उसको इस तरह से यहाँ पर चिपका लेंगे। तो देखिए बॉटल के ऊपर मैंने इस शीट को चिपका लिया है और ये चिपकने के बाद बहुत ज्यादा आपको अच्छा लग रहा होगा। अब आगे आगे आप देखते जाइए कि video में क्या-क्या होने वाला है। video बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप video को full watch करिएगा, video को जरा सा भी स्किप मत करिएगा वरना आपको video बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। और ये जितने भी मैंने DIY बनाए हैं ना ये आप सबके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। उसके बाद मैंने ली है ये शीट। ये वही शीट होती है जो स्पार्कल की शीट होती है और बच्चे ड्राइंग वगैरह में इनको यूज करते हैं, क्राफ्ट में इनका यूज होता है, वो वाली मैंने शीट ली है। अब मैंने यहाँ पर एक फ्लावर का डिजाइन इसमें बनाया है, जैसे कि टाई वगैरह पे भी आपने देखा होगा कि वो डिजाइन बना होता है ना, वो ही मैंने यहाँ पर काटा है। और देख सकते हैं आपकी इस तरह से कटिंग करने के बाद ना ये बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है।
तो गाइज अगर video आपको थोड़ी सी भी पसंद आती है ना तो video को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इस video को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो देखिए उसके बाद ना मैंने यहाँ पर दो फ्लावर और काटे हैं और ये मैंने इस तरह से अगर आप फोल्ड करके काटेंगे ना तो सारे ना एक ही साइज़ के और बहुत अच्छे यहाँ पर कटेंगे। तो देखिए मैंने बॉटल पे पहले यहाँ पर लगाया है पेपर, उसके बाद मैंने यहाँ पर लगाई है नीचे कलरफुल टेप और टेप को मैंने चिपका दिया है। उसके बाद मैंने जो यहाँ पर ये फ्लावर का डिजाइन काटा था ना, ये मैं यहाँ पर लगा रही हूँ इस तरह से। तो देखिए तीनों बॉटल जो है ना वो हमारी बनकर रेडी हो गई हैं और बहुत ज़्यादा ये अच्छी लग रही हैं। अब ये जो ऊपर का हिस्सा है ना, यहाँ पर भी मैं ये फेविकोल लगाऊंगी और लगाने के बाद फिर वही टेप जो मेरे पास है कलरफुल टेप, उससे मैं इसको डेकोरेट कर दूंगी, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा और अच्छा लगेगा। तो ये हमारे DIY जो है ना ये बनकर रेडी हो गए हैं और आगे मैं आपको बताऊंगी कि मैं इनका क्या यूज़ करने वाली हूँ। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट DIY की तरफ। तो देखिए ये हमारा वही मैट्रेस है जो मैंने आपको पिछली video में भी इसके दो तीन मैंने आपको यूजेस बताए हैं। तो ये हमारा जो मैट्रेस था ना ये बेकार हो गया था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पुराना था, तो मेरे पास ये रखा हुआ है। उसके बाद ये जो आप डॉल देख रहे हैं ना, इस डॉल के ऊपर ना आ, मैं जब मार्केट गई थी तो वहाँ से ना मैं अपनी बेबी की जो एक्सेसरीज है ना वो लेकर आई थी। इसके अंदर आ, इसके ऊपर ही ना माला वगैरह थी और ब्रेसलेट इसके ऊपर टंगा हुआ था, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा था। और इसको ना मैंने संभाल के ना इस डॉल का जो ये प्रिंट है, ये पेपर है ना, इसको मैंने रख दिया था। अब मैं क्या है, मैंने क्या करा है, मैंने इसको अच्छे से कट कर लिया है। ये आप जो देख सकते हैं ना, ये जो हमारा गद्दा था पुराना बेकार, इसके ऊपर पहले मैंने इस डॉल को रखा है, उसका निशान बनाया है और उसके बाद ना मैंने इसको यहाँ पर कट कर लिया है। कट आपको बहुत अच्छे से करना है और बहुत ही सफाई से ना इसको कट करना है, वरना ये देखने में ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए इस तरह से ये ना मैंने बिल्कुल जो हमारी डॉल है ना उसके शेप का मैंने इसको कट कर लिया है। और कट करने के बाद ये जो डॉल है ना, डॉल के अंदर मैंने बहुत सारे ना यहाँ पर हॉल कर लिए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये हॉल मैंने यहाँ पर क्यों करें, तो ये आपको video में आगे पता चलेगा कि मैंने यहाँ पर ना ये हॉल क्यों करें। आप video को full watch करते रहिए। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर ना यहाँ पर इसके अंदर हॉल कर लिए और हॉल करने के बाद अब हमें क्या करना है, आ, इस डॉल को ना हमें अपने इस फॉर्म का जो है ये हमारा गद्दा है ना, इसके ऊपर हमें इसको चिपकाना है। तो मैंने यहाँ पर फिर से ग्लू लगाया है और इसी फॉर्म के एक टुकड़े से ना मैंने इसको अच्छे से फैला लिया है, क्योंकि बार बार मेरे हाथ जो गंदे हो रहे थे ना वो फिर video में दिखाई दे रहे थे तो बहुत ज्यादा वो अजीब से लग रहे थे। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से इसका यूज करा है। उसके बाद मैंने ये जो डॉल है ना, डॉल को मैंने इसके ऊपर चिपका दिया है और आप आप देख सकते हैं कि ये ना इसके ऊपर अच्छे से चिपक चुकी है। चिपकने के बाद जो थोड़ा सा फिनिशिंग का काम था ना वो मैंने यहाँ पर करा है, क्योंकि पीछे से थोड़ा सा देखने में ना अजीब सा लग रहा था, तो मैंने इसको अच्छे से फिनिशिंग कर दी है। तो ये हमारी डॉल भी यहाँ पर बनके रेडी हो गई है। चलते हैं अपने नेक्स्ट DIY की तरफ। ये मेरे पास ना बॉक्स था जो कि टूट गया था और ये बहुत दिन से ऐसे ही रखा हुआ था, तो मैंने सोचा आज इस बॉक्स का हम कुछ यूज करते हैं। तो मैंने इस बॉक्स को ना इक्वल पहले बराबर कर लिया है अच्छे से, क्योंकि इसके ना एजेस निकले हुए थे, ऊंचा नीचा ये हो रहा था।
पहले मैंने इसको इक्वल करा है, फिर उसके बाद वही जो गमिंग शीट हमने पहले यूज़ करी थी ना, उसी की तरह से दूसरा डिज़ाइन मेरे पास था। इसका यूज़ मैं इसको यहाँ पर डेकोरेट करने के लिए कर रही हूँ। तो इस बॉक्स को ना हम इस शीट से डेकोरेट करेंगे और ये देखिए कितने अच्छे से ना ये इजीली इसके ऊपर लग जाएगी और लगने के बाद ना ये बहुत प्यारी लगेगी। तो यहाँ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको video थोड़ी सी भी पसंद आती ना, video को लाइक ज़रूर करेगा और एक प्यारा सा कमेंट अपना ज़रूर छोड़िएगा video में कि आपको जो ये मेरी कोशिश है ना, ये आपको कैसी लगी। और video बनाने में ना बहुत ज़्यादा एफर्ट होती है, बहुत मेहनत लगती है, कई कई बार ना पूरी पूरी रात हो जाती है video बनाने में। तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिएगा। तो देखिए यहाँ पर फिर मैंने ली है टेप ब्लैक वाली, ये ब्लैक कलर की टेप है, इसमें हमें फेविकोल की कोई ज़रूरत नहीं होती, इसके अंदर अपने आप ही बहुत ज़्यादा चिपकन होती है, तो मैंने इसके ऊपर इसको चिपका दिया है। उसके बाद अब मैंने बॉटल ली है दूसरी और बॉटल लेने के बाद ना मैंने इसका जो ये नीचे का हिस्सा है ना इसको मैंने कट कर लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद जो ऊपर का कटा हुआ बॉटल का हिस्सा है उसको मैंने इसके अंदर फिक्स कर दिया है और फिक्स करने के बाद ना हमें इसको अच्छे से ना अटैच करना, अच्छे से हमें जोड़ना है जिससे कि ये आ, लूज ना हो और एक दूसरे से ना ये बाहर ना निकले और अलग ना हो। तो इसके लिए हमें क्या करना है, मैंने ली है आ, अपनी ग्लूगन और ग्लूगन से ना ग्लू इसके अंदर लगा दिया है और ग्लू लगाने के बाद ना मैंने इसको फिक्स कर दिया है, जैसे कि आप video में देख सकते हैं। और ग्लूगन की हेल्प से ना ये बहुत अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो चुका है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि ये एक छोटी सी बॉटल बन गई है। उसके बाद इसको थोड़ा सा मैंने डेकोरेट करा है, वही मैंने ब्लैक टेप ली है और जो मेरे पास शीट थी ना उसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है और कट करने के बाद मैंने इसके ऊपर इसको लगा दिया है। थोड़ा सा ये देखने में अट्रैक्टिव भी लगेगा। तो उसके बाद मैंने ली है इस तरह की ये पेज और ये ना मैंने इसके अंदर डाले हैं और डालने के बाद ये एक हैंगर टाइप मैंने इसको बनाया है। ये बहुत इजीली से इसके अंदर चले गए और उसके बाद ये लूज ना हो और बाहर निकले ना, तो मैंने फेविकोल की हेल्प से ना इसको अच्छे तरह से ना फिक्स कर दिया है। अब आगे आप इसके ऊपर कुछ भी टांगेंगे, कुछ भी हैंग करेंगे ना, तो ना ही तो ये पेच आपके बाहर निकलेंगे और ना ही आ, इस पे ये होगा कि कोई भी चीज़ इस पे लटकेगी नहीं है, ये निकल के गिर जाएंगे। उसके बाद जो इसकी कैप है ना, कैप में मैंने दोनों साइड में इस तरह से होल करे हैं। उसके बाद मैंने ली है इलास्टिक। मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब भी आपको किसी चीज़ को बांधना हो ना तो सबसे अच्छी चीज़ उसके लिए इलास्टिक होती है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ इलास्टिक ले ली है, उसके बाद मैंने इसमें नॉट लगाई है और इसकी जो कैप है ना उसको मैंने इस बॉटल के ऊपर दोबारा से फिक्स कर दिया है। अब ये हमारा एक छोटा सा हैंगर बनकर रेडी हो चुका है। तो देखिए अब हमारे ना जो DIY मैंने बनाए ना वो सब रेडी हो गए। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इनको कहाँ यूज करा है और किस तरह से यूज करा है। तो देखिए इस तरह से ना मैंने लिए हैं ये अडेसिव हुक और ये अडेसिव हुक ना ये बहुत इजीली ना कहीं भी चिपक जाते हैं, कहीं भी स्टक हो जाते हैं आराम से।
तो मैंने जो बॉटल आपको पहले बनाकर दिखाया था ना, वो DIY organizer जो कि मैंने आगे से कट करके खोला था, उसमें मैंने हॉल करा है और हॉल करने के बाद मैंने उसके अंदर वो हुक डाला है। अब मैं यहाँ पर ये almirah बंद करके देख रही हूँ कि बंद करने में हमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ली है डबल साइडेड टेप और वो मैंने इस ऑर्गेनाइजर के पीछे ना लगा दी है, जिससे कि ये आराम से चिपक जाए और ये हिले डुले नहीं बिल्कुल भी। तो देखिए बहुत अच्छे से फिक्स हो चुका है। उसके बाद जो मैंने और बॉटल्स के जो ऑर्गेनाइजर बनाए थे ना, वो भी मैं यहाँ पर एक एक करके इसी तरह से इसी मेथड से लगा दूंगी। पहले हमें इसके अंदर हॉल करना है, फिर हमें उसमें अडेसिव हुक को डालना है। उसके बाद नीचे की साइड में ना हमें यहाँ पर जो डबल साइडेड टेप होती है ना, उससे हमें इसको यहाँ पर फिक्स कर देना है। आप चाहें तो आप ग्लूगन की हेल्प से भी फिक्स कर सकते हैं। आ, ये ना लेकिन आ, जो डबल साइडेड टेप होती है ना, उससे भी बहुत अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो रहे थे। तो इस तरह से ना आप इनको फिक्स कर सकते हैं। और फिक्स करने के बाद सबसे पहले ना आपको ये भी चेक करना है कि आपकी जो almirah है ना, आप उसको चेक करें कि जो भी आप यहाँ पर बना रहे हैं ना, आपकी almirah में वो अड़ तो नहीं रहा है कहीं, आराम से आपकी almirah जो है ना वो बंद हो रही है, आपको जरूर चेक करना है। तो मैं यहाँ पर वो ही चेक कर रही थी। उसके बाद मैंने जो बनाई थी ये डॉल, डॉल को भी मैंने यहाँ पर इसी तरह से फिक्स करा है। इसके पीछे मैंने लगाया है बहुत सारा ग्लू और ग्लू लगाने के बाद मैंने इसके ऊपर ना यहाँ पर पेपर भी चिपकाया था, क्योंकि खाली ग्लू से नहीं चिपक नहीं थी, पहले पेपर चिपकाया और उसके बाद उस पेपर के ऊपर मैंने गम लगाया दोबारा से, और गम लगाने के बाद फिर मैंने इस जो ये मेरी डॉल है ना, इसको मैंने यहाँ पर स्टक कर दिया था। और आप देख सकते हैं कि हमारी जो ये डॉल है ना, वो वहां पर चिपक चुकी है। अब उसके बाद मैंने आपको जो बताया था, मेरे पास जो बेकार टूटा हुआ बॉक्स था उसका मैंने इस तरह से ऑर्गेनाइजर बनाया था। मैंने यहाँ पर मार्क करा है। मार्क करने के बाद ग्लू गन की हेल्प से ना हम इसको फिक्स करेंगे, क्योंकि ये ना थोड़ा वुडन टाइप में, ये वुडन का ही है, हल्की वुडन जो होती है उसका है। तो यहाँ पर ये ग्लू से इतना अच्छा नहीं फिक्स होता, तो मैंने यहाँ पर ये ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पर इसको स्टक कर दिया। तो देखिए बहुत अच्छे से लग चुका है। और इस तरह से मैंने एक ऊपर और एक नीचे करके ना यहाँ पर मैंने इसको लगाया है। और इसके अंदर ना आप बहुत सारा आप सामान रख सकते हैं। अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी कि हम इसके अंदर ना क्या क्या सामान रख सकते हैं। उसके बाद जो मैंने आपको पिछली video में भी बताया था कि हमारी जो बॉटल होती है ना, उसके हैंडल के हम क्या यूज कर सकते हैं, मैंने आपको ड्रॉअर में भी इसको लगा कर दिखाया था। आज मैं बताती हूँ कि आप इसे almirah के अंदर यहाँ पर इस तरह से लगा सकते हैं। मैंने ग्लूगन लगाया और ग्लूगन के बाद मैंने इस हैंडल को ना यहाँ पर चिपका दिया है। अब दूसरी जो हमारी almirah का जो दूसरा गेट है, यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, मैंने लिया है इलास्टिक, और इलास्टिक को ना पहले हमें ग्लूगन लगाना है, एक साइड से इसको अच्छे से दबाना है। दबाने से फायदा ये होगा, ये ना अच्छे से ना यहाँ पर चिपक जाएगी। उसके बाद हमें दूसरी साइड में भी ना इसी तरह से ग्लूगन लगाना और इसको चिपका देना है। अब इस इलास्टिक का यूज भी मैं आपको बताऊंगी कि मैंने यहाँ पर इसका क्या यूज करा है। आप भी ना देखकर हैरान हो जाएंगे यूट्यूब पे शायद आपने पहली बार इस तरह की कोई video देखी होगी। तो देखिए, ये जो मेरे ऑर्गेनाइजर है ना, ये बनकर रेडी हो चुके हैं। और आप देखिए, इसके अंदर मैंने कितना सारा सामान रखा है। यहाँ पर मैं जो भी करती हूँ ना, वो मैं आपको लाइव करके दिखाती हूँ। मैं आपके इस, मैं आपको ना बिल्कुल सही और सच्ची तरीके से ये सब करके दिखाती हूँ। उसमें कोई भी झूठ नहीं है कि ये नहीं है कि गिर रहा है या हिल रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर ना आप डेली यूजेस की चीजें रख सकते हैं, जैसे कि बच्चे स्कूल जाते हैं या फिर हस्बैंड ऑफिस जाते हैं या फिर लेडीज भी जो होती हैं वो वर्किंग होती हैं कई बार, तो इस तरह से ऑर्गेनाइजर में ना आप सामान रख सकते हैं जो कि आपको इजीली मिल जाएगा। कई बार क्या होता है कि अलमारी में हम सामान रख देते हैं और रखने के बाद ना टाइम पे हमें बहुत ज्यादा जब हमें जल्दी होती है ना तो चीजें नहीं मिल पाती हैं। तो आप इस तरह से वॉच रख सकते हैं सामने, आप अपने गॉगल्स रख सकते हैं, या फिर आप अगर वर्किंग है आपको पेन वगैरह की भी यूजेस करना पड़ता है, पेन का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है कई बार। आ, क्या होता है हमें कुछ भी डेट डालनी कुछ भी, तो ये सब चीज़ें ना हमें बिल्कुल सामने रखनी रखी आ, होनी चाहिए हमारे लिए। तो यहाँ पर आप पेन रख सकते हैं, गम रख सकते हैं, गॉगल्स रख सकते हैं, वॉच रख सकते हैं, डेली यूज़ की चीज़ें रख सकते हैं। और ये वाला जो ऑर्गेनाइजर है ना, इसके अंदर आप सॉक्स रख सकते हैं। जैसे कि जब हम ऑफिस जा रहे हैं या बच्चे स्कूल जा रहे हैं ना, तो बहुत जल्दबाजी होती है, तो आप यहाँ पर आ, रख सकते हैं, सॉक्स रख सकते हैं, जो कि छोटी छोटी चीजें ना almirah में मिस हो जाती हैं और नहीं मिल पाती हैं। और अगर आप मार्केट से इस तरह के ऑर्गेनाइजर खरीदोगे ना तो आपको ना बहुत कॉस्टली पड़ेंगे। और जब हमारे घर में हम खुद ही बना सकते हैं तो हमें बाजार से लाने की कोई जरूरत नहीं है। और ये देखिए जो मैंने डॉल है ना, इसका मैंने क्या यूज करा है, यहाँ पर ना मैंने ज्वेलरी ना टांग दी है। आराम से आप अपनी ज्वेलरी यहाँ पर टांग सकते हैं क्योंकि नीचे फॉर्म है ना, तो ये आराम से यहाँ पर सारी ज्वेलरी आपकी लग जाएगी। और जब भी आपको कहीं जाना हो आप आराम से इसमें से निकालिए और आप इसको आराम से वियर कर लीजिए। इस तरह से ना आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से मैंने ये ऑर्गेनाइजर बनाए हैं और कितने ये बेनिफिट हैं इनके और कितने ये यूजफुल हैं। और मैं अब सामने आपको दिखाती हूँ, यहाँ मैंने कपड़े रखे हुए हैं और इस जो अलमीरे का गेट है ना, ये मैं आपको बंद करके दिखाती हूँ कि इतनी आसानी से ना हमारा जो गेट है ना ये बंद हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं ना आपको खोलकर और बंद करके भी दिखा रही हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपसे झूठ बोल रही हूँ या मैं आपको कुछ झूठ दिखा रही हूँ, क्योंकि मैं आपके साथ कुछ भी ना गलत नहीं कर सकती। तो देखिए कितने अच्छी तरीके से यहाँ पर बन चुका है और बन के नहीं कितना हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है। तो आप भी इस तरह से ना इसको ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको दूसरा जो गेट है ना, इस पे मैंने देखिए क्या करा, जहाँ पर मैंने हैंडल लगाए थे ना बॉटल के, उसके ऊपर ना मैंने जो हमारी बेबी है ना उसके मैंने यहाँ पर हेयर बैंड लगा दिए हैं, क्योंकि बहुत सारी चीजें ना हम almirah में नहीं रख सकते, almirah में इतनी जगह नहीं होती। उसके बाद जो मैंने ऑर्गेनाइजर बनाया था इसमें मैंने बेबी लोशन रख दिया है, बॉडी लोशन है, और इस तरह का आप जो आप डेली में मेकअप वियर करते हो ना, मेकअप वगैरह आप लगाते हो वो आप रख सकते हो, लिपस्टिक रख सकते हो, अपना लाइनर काजल जो भी है वो आप इसके अंदर रख सकते हो, क्रीम रख सकते हो आप, अपनी सनस्क्रीन, कुछ भी एवरीथिंग आप इसके अंदर रख सकते हैं। और देखिए जो नीचे वाला ऑर्गेनाइजर है ना, इसके अंदर भी मैंने अपनी लिपस्टिक वगैरह रखी है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने टेप रखी है। इस तरह का सामान भी आप रख सकते हैं जो डेली जो यूजेस में ना, जो डेली में हमें काम में आता है। इस तरह की चीज़ें ना जब हम ढूंढते हैं ना तो हमें मिलती नहीं है। तो आप इस तरह की चीज़ें भी ना जो आपको लगता है कि हमें डेली यूज़ करनी होती है, डेली हमारे काम में आती हैं, वो इस तरह की चीज़ें आप इनमें रख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ना बेल्ट वगैरह भी हैंग कर दी है। आप अपने स्कार्फ यहाँ पर टांग सकते हैं, अपने हेयर बैंड हेयर बैंड वगैरह भी इसके अंदर आप रख सकते हैं। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से ना ये सारा जो मेरा सामान है ये ऑर्गेनाइज हो गया है और कितना ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ऐसा ही लग रहा है जैसे कि मार्केट से हम कोई भी ऑर्गेनाइजर ख़रीद कर लाते हैं ना, उसी तरह से ये लग रहा है। और सेकंड जो ये मैंने यहाँ पर इलास्टिक लगाई थी ना, देखिए मैंने इस इलास्टिक में ना क्या लगाया, फाइल है आप यहाँ पर रख सकते हैं अपनी। जो भी आपकी फाइल ऐसी है कि आपको ढूंढनी पड़ेगी और जल्दबाजी में आपको कहीं जाना ना, आप यहाँ पर फाइल लगा सकते हैं। और जो मैंने नीचे यहाँ पर आपको हुक लगाकर दिखाए थे ना, इसमें मैंने अपनी ज्वेलरी और ये जो कीज वगैरह ना, ये मैंने हैंग कर दिया। और ये जो मैंने ऑर्गेनाइजर आपको बनाकर दिखाया था, इसमें मैंने सारी जो मेरी बेबी की ज्वेलरी है ना, उनकी जो माला वगैरह है या फिर मेरी भी जो है वो मैंने इसके अंदर हैंग कर दी है। जो कि हम ऐसा है कि हम कहीं जा रहे हैं आसपास में और हम उसको वियर करते हैं तो वो हमें ढूँढने में ना, almirah में ना बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, जल्दबाजी में ना कोई भी चीज़ टाइम पे नहीं मिल सकती। तो आप इस तरह से ना अपनी चीज़ों को रख सकते हैं। और जो इलास्टिक है ना, इलास्टिक में मैंने पिन वगैरह भी लगा दी हैं, क्लिप, अपने क्लचर, आप कुछ भी एवरीथिंग आप यहाँ पर रख सकते हैं। और देखिए देखने में भी कितना ये प्यारा लग रहा है। तो एक छोटी सी इलास्टिक के अंदर आप अपनी फाइल वगैरह रख सकते हैं, आप अपनी आ, क्लिप रख सकते हैं, आप अपना आ, क्लिप रख सकते हैं, क्लचर रख सकते हैं, कुछ भी आप इसके अंदर रख सकते हैं। और देखिए देखने में ना कितना प्यारा लग रहा है। अब मैं आपको बताती हूँ कि एक चेन से ना आप अपने कपड़े किस तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो मैंने ली है चेन और इस चेन को ना मैं यहाँ पर टांग दिया है मैंने, और इसके अंदर ना हम टांगेंगे अपने हैंगर। और आप ना हैरान हो जाओगे कि इस एक चेन के अंदर ना आप कितने कपड़े अपने हैंग कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि हर हैंगर में मैंने सिर्फ एक ही कपड़ा टांगा है, हर हैंगर में मेरे दो तीन कपड़े हैं। बहुत हैवी हैंगर हो रहे थे मेरे। और देखिए कितने अच्छे से ना इस चेन के अंदर मेरे सारे हैंगर आ चुके हैं। और इतने इसके अंदर ना आप बहुत सारे अपने कपड़े हैंग कर सकते हैं और इसके अंदर ना बहुत सारी आप चीजें हैंग कर सकते हैं। और उसके बाद मेरे पास ये छोटा सा बैग है, इस बैग के अंदर मैंने छोटा मोटा जो मेरा सामान है ना वो मैंने इसके अंदर डाला है और इसको भी मैंने हैंग कर दिया। आप देख सकते हैं कि कितनी कितनी मैंने हैवी जीन्स ना यहाँ पर टांगी है। और जो हमारा ये हैंगर है ना, इधर से उधर से कहीं से भी टस से मस नहीं हो रहा है। आपको video में थोड़ा सा यहाँ पर अंधेरा लग सकता है क्योंकि ये मैंने अंदर बनाई थी और वहां पर ना प्रॉपर लाइट नहीं थी मेरे पास। तो आप मुझे बताइएगा आपको ये video कैसी लगी, आपको मेरा एफर्ट कैसा लगा। अगर आपको video थोड़ी सी भी पसंद आती है ना तो video को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करेगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।